इस वक्त एक breaking news आ रही है, आपको लिए चलते हैं, मद्यप्रदेश से कमलनाथ को राजसभा का टिकेट नहीं मिला है, ये अटकले लगाई जा रही थी, ऐसा कमलनाथ ने कहा नहीं कि वो राजसभा जाना चाते हैं, लेकिन ऐसी अटकले लगा जा रही थी कि कमलनाथ को हो सकत कि उम्मीद्वार होंगी, ये इस वक्त की बड़ी एहम जानकारी आ रही है। हर्याना से टिकट मिला था, लेकिन वो कॉंग्रेस के ओफिशल उमिद्वार होती हुए भी चुनाव हार गयते हैं। बाकी सभी नाम एक्सपेक्टर लाइन्स में हैं, लेकिन कमलनाथ आपने बिल्कुल ठीक कहा, ये अटकले काफी दिनों से लग रही हैं, कि कमलनाथ पहले लेडर ऑफ आपोजिशन बनना चाहते थे, मत्रदेश में उन्हें नहीं नहीं बनाये गया, और अब वो रास्तभा कि सीट चाहते थे अपने लिए, और वो चाहते थे कि अपने बेटे को जो अभी भी छिनवारा से लोकसभा संसद हैं, वहीं से उनको टिकट दिया जाए, ऐसी भी खबरे आ रही थी, कि पार्टी चाहती है कि कमलनाथ छिनवारा से खुद लोकसभा का चुनाओ लड़े, ल राजनिती गल्यारों में, मत्परदेश में और डिल्ली में भी काफी दिनों से चल रही है, तो अब देखना दिल्चस्थ होगा कि कमलनाथ का अगला कदम क्या होता है, क्या जो अटकले चल रही हैं, वो उसी हिसाब से आगे बढ़ते हैं या उनका राजनिती कदम कुछ औ अब से कुछ तिन पहले कमलनाथ ने भुपाल के अंदर कॉंग्रेस के MLA's के साथ एक डिनर भी किया था, अब एक लौती कॉंग्रेस में मत्परदेश के अंदर जो लोकसभा की सीट है, वो चिंद्वारा कमलनाथ के बेटे नकुलनाथ वहां से सांसद हैं, कुल मिलाकर कॉ परनाटका से तीन, अजय माकन, नासर हुसैन और जीसी चंदर शेकर को टिकेट दिया गया है, मद्परदेश से असोक सिंग को और तेलेंगाना से रेनुका चौधरी और अनिल कुमार यादव को टिकेट दिया गया है, तो कॉंग्रेस ने अपने छे उम्मीदवार घोशित कर्दिये.